जय हिंद दोस्तों, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। बड़ी गुड न्यूज़, बड़ी खुशखबरी और सबसे बड़ी खुशखबरी यहाँ पे पारा शिक्षकों के लिए निकल के आ रही है। ऐसी खुशखबरी जो पिछले 22 सालों से पारा शिक्षकगण जो है निरंतर जो है भरकस प्रयास कर रहे थे कि ये चीज़ हमें मिले, यानी 22 साल के अथक प्रयास के बाद ये खुशी का दिन इनको मिला है और ये खुशी का पल इन्हें जो है यहाँ पे मिला है। कल की कैबिनेट बैठक में पारा शिक्षकों के लिए जो है EPF का लाभ मिलने का जो आ, उन लोगों के डिमांड था उस पर मोहर लग गई है, यानी EPF का अब पारा शिक्षकों को लाभ मिलने वाला है। कैबिनेट में ये पारित हो गया है और जैसे ही ये चीज़ पारित हुई, EPF का लाभ पर मुहर जैसे ही लगी, तमाम सहायक अध्यापकगण, तमाम पारा शिक्षकगण जो झारखंड में जो है आपके सिक्सटी टू थाउजेंड जो है पारा शिक्षकगण हैं, उनके उन पे जो है घर में या उनके चेहरे में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। ऐसी खुशी कि उन्होंने अपने आंसू नहीं रोक पाए और जो है इसका जो है आभार जो है माननीय श्री हेमंत सोरेन जी को जो है उन्होंने आभार प्रकट किया, इसका जो है यहाँ पे शुक्रिया अदा किया। तो एक बड़ी अपडेट यहाँ पे ये निकल के आई है कि पारा शिक्षकों को अब EPF का लाभ मिलने वाला है और इसी से जो है यहाँ पे सारी चीज़ें पारा शिक्षकों का जितने भी मांगे थी, जैसे और एक बड़ी महत्वपूर्ण मांग है मानदेय की, उससे संबंधित भी जो है यहाँ पे हेमंत सोरेन जी ने क्या कुछ कहा है इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये EPF होता क्या है। देखिए, EPF का मतलब आपका हो जाता है कर्मचारी भविष्य निधि। EPF एक कल्याणकारी योजना है। यह भारत सरकार के श्रम और रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक वैधानिक निकाय है। EPF का मकसद कर्मचारियों के भविष्य को सुरक्षित करना है, जिसमें कर्मचारी और नियोक्ता दोनों को योगदान देना होता है। इस योजना के तहत कर्मचारियों को सेवानिवृत्ति या के बाद या जो है नौकरी छोड़ने पर पैसे मिलते हैं। साथ ही मृत कर्मचारियों के आश्रितों को भी लाभ मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं EPF का यहाँ पे मतलब क्या था और इसके मायने क्या थे। और ये 22 साल बाद जो ये यहाँ पे झारखंड जो तमाम जो है कर्मचारियों को यानी शिक्षकगण को जो ये मिल रहा है फ़ायदा, तो किस तरह से मिलेगा। ये अगर अपने सेवानिवृत्त हो जाते हैं यानी इनकी अगर रिटायरमेंट हो जाती है या फिर ये नौकरी छोड़ देते हैं, तो उस केस में इससे जो है इन्हें जो है पैसे मिलेंगे, जो कि इससे पहले नहीं मिलता था। और कहीं भी जो है खुदा न खास्ता किन्हीं का अगर मृत्यु हो जाती है तो उनके परिजनों को, उनके आश्रितों को जो है इसका लाभ मिलने वाला है। तो ये है EPF. तो एक बहुत बड़ी ये मतलब खुशी का माहौल है तमाम पारा शिक्षकगण के लिए और इसका जो सालों से ही लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे इन चीज़ का। तो ये चीज़ जो है वर्तमान सरकार, जेएमएम सरकार के द्वारा जो है इनकी बातों को सुनी गई थी। हालांकि ये बातें गवर्नमेंट जो है सत्ता में आने से पहले भी ये वादे कर चुकी थी। हालांकि अभी अभी लास्ट में जो है ये चीज़ें पूरी की है, लेकिन फिर भी जब भी आए लेकिन इससे खुशी का माहौल जो है कहीं ना कहीं पारा शिक्षक के जो है घर में हो या फिर उनके मन में हो आ चुकी है। लेकिन सबसे बड़ी मांग इनकी यही है कि मानदेय की मांग को भी जो है नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। यही सरकार जो है बोल के आई थी कि आपके मानदेय में भी बढ़ोतरी की जाएगी, निश्चित रहें। तो देखिए आज जो है सीएम ने जो है, मुख्यमंत्री जी ने जो है मानदेय से संबंधित भी अपडेट बताया और उन्होंने कहा, आश्वासन दिया कि आपको अब EPF का लाभ दिया गया है, तो अब अगली बार जब मैं आऊँगा जीत के तो मैं आप लोगों को निश्चित कर देता हूँ कि आप लोगों के मानदेय में भी जो है बढ़ोतरी कर दी जाएगी। ये स्टेटमेंट हेमंत सोरेन जी का था कैबिनेट बैठक के बाद। तो इस बात से क्यास लगाए जा रहे हैं कि यहाँ पे जो है तमाम जो जितने भी पारा शिक्षकगण हैं वो यूनाइट हो गए हैं और यहाँ पे इस बात को लेकर काफ़ी जो है पॉजिटिव दिखे हैं और उनका कहना यह है कि वर्तमान सरकार ने जो है एक मांग हमारी पूरी की है तो दूसरी भी मांग ज़रूर पूरी करेगी। अब हम लोग जो है दोबारा जो है इस सरकार को लाने का कार्य करेंगे। तो ये चीज़ जो है सारी चीज़ें यहाँ पे होती हुई नज़र आई है। तो यही थी दोस्तों अभी की बड़ी अपडेट। Thanks for watching.